सबसे बड़ा पाप है अपने आपको कमजोर समझना जब आप व्यस्त होते हैं तो सब कुछ आसान होता है लेकिन जब आप आलसी है तो कुछ भी आसान नहीं है मन की शक्तियां सूर्य की किर्णों समान है जब वे केंद्रिद होते हैं तो वे रोश्नी करते है जब तक जीना तब तक सीखना अनुभवी जगत में सर्वस्रेष्ट शिक्षक है हमेशा चिंतन करो चिंता नहीं नए विचारों को जन्म दो एक अच्छे चरित्र का निर्मान हजारों ठोकरे खाने के बाद ही होता है अपना जीवन एक लक्ष पर निर्धारित करो अपने पूरे शरीर को उस एक लक्ष से भर दो और हर दुसरे विचार अपने जिन्दगी से निकाल दो यही सपलता की कूंजी है मंजील पर पूचना है तो कभी राह के काटों से मत घवरान क्यूंकि काटें ही तो बढ़ाते है रपतार हमारे कदमों की किसी महान उद्देश पर चलना उतनी लज्जा की बात नहीं होती जितनी की चलने के बाद कठिनाईयों के भे से पीछे हट जाना यदि आप चलते ही रहेंगे तो एक न एक दिन सफलता आउश्य मिलेगी रुका हुआ तो पानी भी सड़ जाता है विश्व में अधिकांश लोग इसलिए असपल हो जाते हैं क्यूंकि उनमें समय पर सहस का संचार नहीं होता वे भेवित हो उड़ते हैं उस सुख का त्याक कर दो जो किसी के दुख का कारण बने कुछ काम करने से पहले हार मत मानिये नहीं तो वह काम कभी भी अच्छा नहीं होगा जो चुनुतियां का सामना करने से डरता है उसका असफल होना तय है ए उसके भी जड़ते हैं